Welcome to Success Vista classes friends. आज की वीडियो में हम लेकर आए हुए हैं agriculture से रिलेटेड जितने भी रिवॉल्यूशंस हुए हैं और उनके फील्ड्स देखेंगे। तो फ्रेंड्स आज की ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, वीडियो को अंत तक देखिए। और फ्रेंड्स कंटिन्यूअसली हम आपको वीडियो प्रोवाइड कर रहे हैं। वीडियो स्टार्ट होने से पहले Success Vista Classes चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करते रहिए। तो आइए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं agriculture रिवॉल्यूशंस। जैसा कि आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, एक तरफ हमने रिवॉल्यूशंस लिखे हैं और दूसरी तरफ वो कौन से प्रोडक्ट से रिलेटेड रिवॉल्यूशंस हैं वो लिखे हैं। तो सबसे पहले राउंड रिवॉल्यूशन, गोल क्रांति जो हुई थी, सबसे पहले वो पोटैटो आलू के लिए हुई थी राउंड रिवॉल्यूशन। कई बार पूछा गया है फ्रेंड्स, आप इसको नोट डाउन करते रहिए, कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। अगला देखते हैं ग्रीन रिवॉल्यूशन, काफ़ी ज़्यादा फेमस है ये ग्रीन रिवॉल्यूशन। ये राइस और वीट, गेहूँ और चावल के उत्पादन को बढ़ाने के लिए कृषि के क्षेत्र में काफ़ी बड़ी ये क्रांति थी ग्रीन रिवॉल्यूशन, हरित क्रांति। आइए अगली क्रांति देखते हैं, जो आप देखेंगे ग्रे रिवॉल्यूशन जो हुआ था, उर्वरकों की उत्पादकता को बढ़ाने के लिए ये ग्रे रिवॉल्यूशन लेकर आया गया था। तो आइए फ्रेंड्स नेक्स्ट है हमारा पिंक रिवॉल्यूशन, गुलाबी क्रांति। गुलाबी क्रांति फ्रेंड्स आप देखेंगे प्याज से रिलेटेड है और झींगा उत्पादन से संबंधित है। तो फ्रेंड्स आप ये इजीली याद रख सकते हैं, प्याज जो होता है, प्याज का कलर पिंक होता है, तो उससे आप याद रख सकते हैं पिंक रिवॉल्यूशन प्याज और झींगा उत्पादन से संबंधित है। आइए अगला देखते हैं वाइट रिवॉल्यूशन, काफ़ी ज़्यादा फेमस है ये वाइट रिवॉल्यूशन। और वाइट किसका कलर होता है, मिल्क का कलर होता है, that's why ये रिवॉल्यूशन जो है वाइट रिवॉल्यूशन के नाम से जाना जाता है और ये दुग्ध उत्पादन से संबंधित है, कई बार पूछा गया है फ्रेंड्स। अब आइए देखते हैं नीली क्रांति, ब्लू रिवॉल्यूशन, ये मत्स्य उत्पादन से संबंधित है, मछली के उत्पादन से संबंधित है। अगला प्रश्न देखते हैं रेड रिवॉल्यूशन, ये मीट जो होता है, मांस, मांस का कलर आपको पता है लाल होता है, और टोमेटो, टोमेटो का कलर भी रेड होता है, तो आप इसी से याद रख सकते हैं रेड रिवॉल्यूशन किससे रिलेटेड है, मीट और टोमेटो प्रोडक्शन से। आइए फ्रेंड्स अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं येलो रिवॉल्यूशन, पीत क्रांति भी बोलते हैं इसको। पीत का मीन्स होता है पीली क्रांति। आप देखेंगे ऑयल सीड्स जो हमारे तिलहन होते हैं जिससे तेल निकाला जाता है, जैसे सरसों हो गई, सरसों जैसे प्रोडक्ट्स के उत्पादन को बढ़ाने के लिए आप देखेंगे ये येलो रिवॉल्यूशन, ऑयल सीड्स के प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए येलो रिवॉल्यूशन हुआ था। तो फ्रेंड्स आप देखेंगे अब नेक्स्ट है हमारी भूरी क्रांति, ब्राउन रिवॉल्यूशन। ब्राउन रिवॉल्यूशन दो चीज़ों से रिलेटेड है, एक तो लेदर अर्थात जो चमड़े का उत्पादन है उसको बढ़ाने के लिए, दूसरा है कोको, आप देखेंगे कॉफ़ी, कॉफ़ी के उत्पादन को बढ़ाने के लिए भी ये ब्राउन रिवॉल्यूशन किया गया था। फ्रेंड्स नेक्स्ट है हमारा golden fibre revolution. Golden fibre revolution jute के प्रोडक्शन से रिलेटेड है। अब है ये, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है गोल्डन रिवॉल्यूशन, ये हॉर्टिकल्चर से रिलेटेड है। आप देखेंगे ये हनी जो हमारा शहद है इससे भी रिलेटेड है।
तो फ्रेंड्स गोल्डन रिवॉल्यूशन जो है हमारे फलों के उत्पादन को बढ़ाने से है और शहद के उत्पादन से रिलेटेड है, और जो हम सब्जियों से रिलेटेड खेती करते हैं उनके उत्पादन को बढ़ाने के लिए है गोल्डन रिवॉल्यूशन, काफ़ी महत्वपूर्ण है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स हमारा अगला रिवॉल्यूशन है सिल्वर रिवॉल्यूशन। सिल्वर रिवॉल्यूशन जो है एग, आप देखेंगे जो अंडा उत्पादन है इसको बढ़ाने के लिए सिल्वर रिवॉल्यूशन चलाया गया था। अगला प्रश्न है सिल्वर फाइबर रिवॉल्यूशन, कॉटन के प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए हुआ था। वहीं आप देखेंगे प्रोटीन का रिवॉल्यूशन जो हुआ था वो agriculture सेक्टर में हुआ था। नेक्स्ट देखते हैं ब्लैक रिवॉल्यूशन, काफ़ी फेमस है फ्रेंड्स और ये कई बार पूछा गया है, बहुत इंपॉर्टेंट है ब्लैक रिवॉल्यूशन। जो हमारे पेट्रोलियम से रिलेटेड उत्पाद होते हैं, चाहे वो गैस हो, उसके उत्पादन को बढ़ाने के लिए ये ब्लैक रिवॉल्यूशन हुआ था। तो फ्रेंड्स आपने देखा हमने agriculture सेक्टर्स के जितने भी इंपॉर्टेंट रिवॉल्यूशंस थे और उनसे रिलेटेड जितने भी फील्ड्स थे सारे के सारे डिटेल में देखे। अगर फ्रेंड्स आपको ये Success Vista Classes की इस टाइप की वीडियो सीरीज़, जीके की वीडियो सीरीज़ अच्छी लग रही है तो Success Vista Classes चैनल की वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.